हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, तो आज स्टार्ट करते हैं हम लोग Exercise 12.3। तो बिफोर स्टार्टिंग एक्सरसाइज, जिसने भी इससे पहले का Introduction वीडियो नहीं देखा है तो पहले उसे देख ले, तभी एक्सरसाइज तुम्हें समझ में आएगी। ओके, <clears throat> और उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। चलो स्टार्ट करते हैं। तो इसमें क्या लिखा है, state for each of the following whether scalene, isosceles और इक्विलेटरल। तो हमें ये बताना है कि इनमें से कौन सा आइसोसेलेस है, स्केलन है और कौन सा इक्विलेटरल है। तो एक ही बात करें, पहला दो तीनों साइड इसमें डिफरेंट है, तीनों साइड क्या है, डिफरेंट है, तो ये क्या होगा, स्केलन होगा। ये मैंने बताया था ना, अगर तीनों साइड डिफरेंट हो तो क्या होगा, स्केलन। अगर बी की बात करें तो दो साइड इक्वल हैं, दो साइड फोर सेंटीमीटर फोर सेंटीमीटर, ठीक है ना, तो ये कैसा ट्रायंगल होता है, आइसोसेलेस, राइट। बात समझ में आ रही है। अगर तीनों साइड डिफरेंट हैं थ्री फाइव सेवन, तो ये फिर कैसा होगा, स्केलन। और अगर तीनों साइड इक्वल है फोर फोर फोर, तो ये कैसा हो गया, इक्विलेटरल हो गया, ठीक है ना। तो इसके आगे ट्रायंगल लिखना है सबके, triangle, equilateral triangle, scalene triangle और ये भी ट्रायंगल, ठीक है। बात समझ में आ गई। चलो नेक्स्ट देखते हैं क्या करना है हमें। क्वेश्चन नंबर टू में हमें बताना है कि obtuse angle, acute angle, triangle कौन से और राइट एंगल। तो उसमें सिक्सटी, फोर्टी, एट्टी तीनों एंगल नाइन्टी से छोटे हैं, तीनों एंगल नाइन्टी से छोटे हैं, तो ये कैसा ट्रायंगल हो गया, एक्यूट एंगल ट्रायंगल, ठीक। उसके बाद ये, ये हो गया बी, बी में देखो एक एंगल नाइन्टी से बड़ा है, ये ऑब्ट्यूज एंगल है ना, ये ऑब्ट्यूज एंगल है, तो ये कैसा हो गया, ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल। फिर सी, सी में देखो एक एंगल नाइन्टी डिग्री है, एक एंगल क्या है, नाइन्टी डिग्री, तो ये राइट एंगल ट्रायंगल हो गया। तो बाकी देख लो, ये ऑब्ट्यूज एंगल होगा क्योंकि ये वन ट्वेंटी फाइव है, एक एंगल भी अगर बड़ा हो गया नाइन्टी से, यानी ऑब्ट्यूज एंगल हो गया, तो ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल। ये तीनों एंगल एक्यूट एंगल हैं, नाइन्टी से छोटे हैं, तो एक्यूट एंगल ट्रायंगल। और यहाँ एक एंगल नाइन्टी के बराबर हो गया, तो ये क्या हो गया, राइट एंगल ट्रायंगल। ओके, चलो आगे देखते हैं क्या लिखा है क्वेश्चन नंबर थर्ड में। देखो मैंने बताया था तुम्हें कि इन लाइंस का मतलब होता है, जैसे ये लाइंस यहाँ पे एक लाइन बनी है, यहाँ दो बनी है, यहाँ तीन बनी है, राइट। इसका मतलब ये तीनों डिफरेंट हैं, ठीक है ना। अब बात करते हैं रेगुलर और इर्रेगुलर पॉलीगॉन क्या होते हैं। तो रेगुलर पॉलीगॉन वो होते हैं जिनकी ऑल साइड आर इक्वल होती हैं। रेगुलर कौन से होते हैं, जिनकी ऑल साइड क्या होगी, इक्वल होगी। और इर्रेगुलर कौन से होते हैं, जिनकी सारी साइड इक्वल नहीं होगी, ठीक है ना। तो रेगुलर मतलब होता है All side equal, not all side equal, ठीक है, बात समझ। जिसकी ऑल साइड इक्वल होती है वो होती है रेगुलर, और जिसकी साइड साइड इक्वल नहीं होती है वो होती है इरेगुलर पॉलीगॉन। तो देखो ये पहले में ये तीनों साइड डिफरेंट है, क्यों? यहाँ पे एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, तो ये हो जाएगा इरेगुलर पॉलीगॉन। इसमें एक लाइन है, यहाँ भी एक लाइन है, यहाँ भी एक लाइन, मतलब ये तीनों साइड इक्वल है, यानी कि ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है। तो ये क्या होगा तुम्हारा, तो ये होगा हमारा, अ, रेगुलर पॉलीगॉन। ये क्या है, रेगुलर है। यहाँ पे दो साइड इक्वल है, है ना। अच्छा ये भी बताना है किस तरह का ट्रायंगल है, मैंने इसको ध्यान नहीं दिया। तो तीनों साइड अगर डिफरेंट हैं तो ये क्या होगा, स्केलन ट्रायंगल होगा, है ना, मैंने बताया था ना पहले। तो ए वाला क्या है, स्केलन ट्रायंगल, राइट, और साथ ही साथ ये क्या है, इर्रेगुलर है, दोनों बताना है, इर्रेगुलर पॉलीगॉन। बात समझ में आ रही है? चलो इसका बी देखते हैं। बी क्या है, देखो ती, ये एक एक लाइन बनी हुई है, इसका मतलब ये क्या है, तीनों साइड इक्वल है, तीनों साइड इक्वल है, तो ये कैसा है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, और इक्विलेटरल ट्रायंगल है और साथ ही साथ ये का तीनों साइड इक्वल है, तो क्या होगा, रेगुलर पॉलीगॉन। ओके, सी में देखो, सी में तुम्हारा क्या बना हुआ है, ध्यान से देखो, तो सी में दिखा ये रहा है। ओके, तो देखो सी में क्या कहा है, देखो एक बात देखो, यहाँ दो लाइन खींची, एक लाइन इधर एक लाइन इधर, और ये इसका मतलब ये दोनों साइड इक्वल हैं और ये दोनों एंगल इक्वल हैं, तो ये कैसा ट्रायंगल हो गया, ये हो गया आइसोसेलेस और इरेगुलर, क्योंकि साइड साइड इक्वल नहीं है। फिर देखो डी के एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, मतलब ये तीनों साइड अलग अलग हैं, ठीक है, इनके अलग अलग लेंथ है। मान लो ये फोर होगा तो ये फाइव होगा, ये सिक्स होगा, या ये थ्री होगा, ये टू होगा, ये नाइन होगा, जितना भी हो सब अलग होंगे। तो ये हो गया स्केलन और ये भी हो गया इरेगुलर। इसकी बात करें देखो एक एक लाइन खींची है, मतलब कि ये क्या हो गया, ये दोनों साइड इक्वल हैं, ये दोनों साइड क्या हो गए, इक्वल है, तो that's why ये हो गया आइसोसेलेस। ये सिंबल जो बना ये राइट एंगल का है, ये किसका सिंबल है, राइट एंगल का, तो ये राइट एंगल ट्रायंगल और साथ में इरेगुलर। यहाँ पे ये दोनों साइड इक्वल हैं तो आइसोसेलेस, और ये एक्यूट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है ना, क्योंकि देख के पता चल रहा है तो मैंने ये भी लिख दिया एक्यूट एंगल और ये इरेगुलर। यहाँ ध्यान दो, ये 120 है तो ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल जो कि 120 है, एक एक लाइन खींचा है यानी आइसोसेलेस और ऑब्वियस है इरेगुलर। तो I hope यहाँ तक तुम लोगों को समझ में आ गया होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ।
ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, देखो ध्यान से। In a triangle P Q R, किसी ट्रायंगल पी क्यू आर में एंगल पी गिवन है, एंगल क्यू गिवन है और एंगल आर हमें पूछा है। तो मैंने तुम लोगों को एक चीज़ बताया था कि किसी भी ट्रायंगल में, कोई भी ट्रायंगल हो, उसमें तीनों साइड का सम कितना होता है, 180। कितना होता है, 180। ये कह रहा है एंगल पी कितना है, 70 80। तो ये बात याद रखना हमेशा, किसी भी ट्रायंगल में तीनों एंगल का सम, तीनों एंगल का sum always 180 degree, always 180 degree होगा तीनों एंगल का सम, ठीक है ना। हमें एंगल पी का है 70, okay, angle Q is 80, okay, angle R पता करना है, राइट। तो इसे सॉल्व करते हैं अगर हम, तो 70 प्लस 80 कितना हो जाएगा, 150। अब इसको इधर ट्रांसपोज करते हैं, ट्रांसपोज करते हैं और ये कितना हो जाएगा फिर 30 डिग्री आ जाएगा, यानी एंगल आर कितना आ गया, 30 डिग्री। एंगल आर हमारा कितना आ गया, 30 डिग्री। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 5। चलो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ क्या कह रहा है, if two of the angles of a right angle are equal, right angle triangle मतलब कि राइट एंगल ट्रायंगल हमारा मान लेते हैं इस तरह से बना है, राइट। ये राइट एंगल है इसे 90 डिग्री पे मान लेते हैं, इसका नाम ए बी सी है। इसका क्या रहा है कि दो एंगल इक्वल है, यानी ये और ये इक्वल हैं, तो यानी angle A equal to angle C. तो हम इसको लेट कर लेते हैं कि let angle A equal to angle C equal to X है, कितना मान लिए एक्स। तो ये बात समझो, angle A plus angle B plus angle C equal to 180। इसने कहा है find the measure of each two, each of the two equal angle, हमें इन दोनों को फाइंड करना है, ठीक है ना। इसको मैंने एक्स माना है, एंगल बी है 90 डिग्री, एंगल सी को भी मैंने एक्स माना है। तो एक्स प्लस एक्स कितना हो जाएगा, टू एक्स, कितना हो जाएगा, टू एक्स। और ये 180 को मैं क्या करता हूँ फिर, तो 90 इधर आएगा, 90 इस साइड आएगा, इसे माइनस करते हैं, राइट। तो ये कितना हो गया 90, ये टू एक्स, यानी x equal to ninety upon two that equal to forty five, यानी ईच इक्वल एंगल कितना हो जाएगा, ईच इक्वल एंगल वो है तुम्हारा 45, यानी एंगल ए जो है वो एंगल सी के इक्वल है और ये कितना है 45 डिग्री। बात समझ में आ गई। चलो क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं क्या लिखा है। क्वेश्चन नंबर 6 में बोल रहा है which are the following is not possible. बोल रहा है इसमें से कौन सा ट्रायंगल पॉसिबल नहीं है। बहुत आसान, देखो करना क्या है, angle P plus angle Q plus angle R करो, यानी sixty degree plus sixty degree plus forty degree, तो ये कितना होगा, आ, ये हो जाएगा वन सिक्सटी डिग्री, ठीक है, वन सिक्सटी। ये not equal to one eighty, अगर तो ये नॉट पॉसिबल, नॉट पॉसिबल। अब मेरी बात समझो, अगर तीनों एंगल का सम, तीनों एंगल का सम वन एट्टी नहीं आए, कम आए ज़्यादा आए इससे फ़र्क नहीं पड़ता, एग्जैक्ट वन एट्टी आना चाहिए तभी पॉसिबल होगा, वरना पॉसिबल नहीं होगा। जैसे कि बी में बोला है thirty degree plus sixty degree plus ninety degree, इनका सम है one eighty equal to one eighty, तो ये पॉसिबल ट्रायंगल है, यानी ये ट्रायंगल पॉसिबल होगा, ये ट्रायंगल पॉसिबल होगा। एस वही दो ट्रायंगल का रूल है कि तीनों एंगल का सम कितना होगा वन एट्टी। पूछ रहा है कि कौन सा ट्रायंगल इसमें से पॉसिबल है, तो वही ट्रायंगल पॉसिबल होगा जिसका सम कितना होगा वन एट्टी। तीनों एंगल का सम करो, इसमें भी सम करो, ये भी नॉट पॉसिबल हो जाएगा क्योंकि ये बड़ा ही दिख रहा है हमें, ठीक है, और ये सिक्सटी एटी ये पॉसिबल है क्योंकि इसका भी सम वन एट्टी है। ओके, बात समझ में आ गया। चलो करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। देखो सेवन में क्या कह रहा है, if angles of a triangle are in ratio. देखो जब भी रेशियो गिवन हो, याद रखना हमेशा, तो तुम्हें सबसे इजी तरीका ये है कि तुम उनको लेट कर लो। मान लेते हैं एंगल, इनके रेशियो मान लेते हैं, एंगल ए, ये ट्रायंगल मैंने बनाया ए बी सी, तो ये है टू एक्स। देखो जो भी टू के साथ टू एक्स लगा दिए। एंगल बी ये है थ्री एक्स, थ्री के साथ मैंने थ्री एक्स लगा दिया, ओके। और एंगल सी इसके साथ लगा दिया मैंने फोर एक्स, ठीक है। यानी इन, इनके साथ एक वेरिएबल, एक वेरिएबल, जरूरी नहीं है एक्स तुम वाई, कुछ भी वेरिएबल, एक डिजिट को मल्टीप्लाई कर दो, कोई भी एक वेरिएबल क्या करो मल्टीप्लाई कर दो, ओके। इस सवाल करने के दो तरीके हैं, दोनों भी बताता हूँ। तो या अब देखो angle A plus angle B plus angle C, सबसे बेस्ट तरीका मेरे हिसाब से यही है कि जब भी कोई तुम्हें कहीं पर भी कोई रेशियो गिवन हो तो उसके साथ एक वेरिएबल मल्टीप्लाई कर दो। वेरिएबल मतलब A B C D E F G X Y Z है ना, ये सब क्या है, वेरिएबल है। तो ये कितना है, ये टू एक्स है, मगर सेम वेरिएबल मल्टीप्लाई करना, जो रेशियो में होते हैं उनमें सेम वेरिएबल, सारे में एक्स एक्स मल्टीप्लाई होगा, तो ये ऐड करो कितना होगा टू फाइव नाइन, ओके। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई one eighty upon nine that equal to twenty. तो एंगल ए कितना होगा, देखो ये क्या था टू एक्स था ना, तो टू मल्टीप्लाई ट्वेंटी, जो एक्स है उसके पे अब एक्स की वैल्यू, तो ये आ गया forty degree. Angle B three multiply twenty, ये आ गया sixty degree. Angle C four multiply twenty, ये आ गया एट्टी डिग्री। तो ये तीनों एंगल्स के आ गए, ओके। तो जब भी कहें कोई भी तुम्हें रेशियो गिवन हो तो उनके साथ हमेशा एक वेरिएबल मल्टीप्लाई करो और इस तरह से उसे सॉल्व कर लो। चलो करते हैं क्वेश्चन नंबर एट।
ओके, क्वेश्चन नंबर एक देखते हैं क्या लिखा है। In a triangle P Q R, angle P given है और angle Q equal to two R, find the measure of Q and R. तो बहुत आसान है, बात समझो क्या कह रहा है। मैंने हर बार कहा है कि किसी भी ट्रायंगल में तीनों एंगल का सम कितना होता है 180। तो पी क्यू आर है, इसका भी सम कितना होगा 180। एंगल पी हमें गिवन है 30 डिग्री, एंगल क्यू कितना लिखा है टू ऑफ एंगल आर, और एंगल आर तो एंगल आर ही है, कुछ नहीं गिवन इसके बारे में। तो देखो टू एंगल आर और एंगल आर ऐड होके बन जाएगा थ्री एंगल आर, और ये थर्टी से ट्रांसपोज कर देंगे तो one eighty minus thirty that equal to one fifty. तो यानी angle R equal to one fifty upon three, और ये कितना आएगा वन एट्टी, ये आ जाएगा फिर तुम्हारा फिफ्टी डिग्री। तो एंगल आर आ गया हमारा फिफ्टी, और एंगल क्यू कितना होगा, एंगल ये है टू ऑफ एंगल आर, तो यानी टू मल्टीप्लाई फिफ्टी, यानी ये कितना हो जाएगा हंड्रेड डिग्री। ठीक है, ये कितना आ गया हमारा हंड्रेड डिग्री। तो क्यू और आर आ गया। तो क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, the acute angle of a right angle triangle. देखो राइट एंगल ट्रायंगल है तो यानी एक एंगल कितना है ninety degree, are in ratio four is to five. तो यानी कि एंगल्स क्या होंगे, मैंने अभी तुम्हें बताया जब भी रेशियो गिवन है तो एंगल्स के साथ में वेरिएबल लगाते हैं, एक लगाते हैं फोर एक्स और मान लेते हैं दूसरा क्या है फाइव एक्स, ठीक है ना। तो राइट एंगल ट्रायंगल कौन सा ट्रायंगल है, राइट एंगल, यानी एक एंगल नाइन्टी डिग्री है, एक एंगल हमारा है फोर एक्स और एक है फाइव एक्स, तो ये तीनों एंगल हो गए और तीनों का सम कितना होगा वन एट्टी ऑलवेज। इन दोनों को ऐड करेंगे कितना आ जाएगा ninety degree, sorry nine x, nine x, और नाइन्टी को साथ ट्रांसपोज करेंगे तो one eighty minus ninety, right, minus करेंगे तो ये आ जाएगा नाइन्टी डिग्री और ये नाइन एक्स, यानी x equal to equal to ten. तो एंगल्स क्या हो जाएंगे, तो एंगल्स आर देखो four multiply ten forty degree, ठीक है, five multiply ten fifty degree, बात समझ आ जाएगी। तो इस तरह से हमारे दोनों एंगल्स आ गए। चलो करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। देखो इसमें क्या लिखा है टेंथ में, in a triangle if one angle measure forty degree, एक एंगल क्या कह रहा है कि फोर्टी डिग्री है, plus and the other two angles are equal, मतलब कि एक एंगल तुम्हारा है फोर्टी डिग्री और ये दोनों एंगल क्या है इक्वल हैं, तो मान लेते हैं ये भी एक्स है ये भी एक्स है, तो एक्स प्लस एक्स और तीनों सम कितना होगा one eighty. Find the measures, ठीक है ना, तो यानी ये एक्स प्लस एक्स कितना हो जाएगा टू एक्स वन एट्टी, और इसको हम फोर्टी को इधर ट्रांसपोज करेंगे तो माइनस फोर्टी, क्यों, क्योंकि प्लस में था तो माइनस, तो वन फोर्टी Two x, x equal to one forty upon two, that equal to seventy degree. तो एक्स कितना आ गया, सेवेंटी डिग्री आ गया, राइट। बस यही मैं पूछा था, तो यही हमारा हो गया। ओके, चलो करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन में क्या लिखा है, a kite is made of the two triangles. एक काइट है, ये दो ट्रायंगल से मिलके बना है। फाइंड द मिसिंग एंगल, तो वो तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ये एक ट्रायंगल है, इन तीनों का सम होना चाहिए वन एट्टी। तो जैसे अभी तक हम सॉल्व कर रहे हैं वैसे ही सॉल्व कर लेना। इन तीनों का sixty eight plus thirty seven plus x equal to one eighty, और तुम खुद से, से सॉल्व कर लेना। Identify the following polygon as triangle quadrilateral. ये बात सुनो, जिसमें तीन साइड होती हैं, three side, sorry three side, वो होगा तुम्हारा ट्रायंगल। जिसमें होगी फोर साइड वो होगा क्वाड्रिलेटरल, और इसमें फाइव साइड तो पेंटागन, हेक्सागोन, ये सब है। तो ये सब यहाँ पर बन लिखा हुआ था, ये सब कि नंबर ऑफ साइड्स के अकॉर्डिंग ये गिवन था, ठीक है। अगर ये तुमने इसका Introduction पार्ट देखा होगा, इस वीडियो का Introduction पार्ट इससे पहले जो साइज़ का मैंने डाला है, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी डाल दे रहा हूँ, अगर देखा होगा तो ये तुम खुद से कर सकते हो और इसे तुम्हें खुद से ही करना है। ओके, तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन तुम्हें खुद से करना है, इवन क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व थर्टीन दोनों खुद से करने हैं तुम्हें, और ये खुद से तुमसे हो जाएगा, राइट। आते हैं हम सीधे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे, ये भी तुम अपने आप कर सकते हो कि रियल लाइफ से क्या आंसर होगा, ये तुम्हें खुद से लिख लेना चाहिए, राइट। अब सीधे आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे। चलो फिफ्टीन में लिखा है how many triangles can you see, बेटा कितने ट्रायंगल तुम देख सकते हो। तो यहाँ नंबर ऑफ ट्रायंगल्स है थ्री, नंबर ऑफ ट्रायंगल्स है, number of triangles equal to three. बोला नेम्स, अब देखो नेम देखो, तो एक ट्रायंगल है तुम्हारा P Q R, triangle P Q R. याद रखना हमेशा जब भी ट्रायंगल लिखो तो ये ट्रायंगल का सिंबल होता है, ये ट्रायंगल का सिंबल, ये पहले इस नाम से लिखने से पहले हमेशा ट्रायंगल का सिंबल बनेगा, ठीक है ना। दूसरा ट्रायंगल पी क्यू एस, तीसरा ट्रायंगल पी आर एस, तीनों नाम हो गए, ठीक है। वो दो ट्रायंगल बताओ, इसमें लिखा है which two triangle have Q as a common angle, Q किस दो ट्रायंगल में कॉमन है। तो एक तो एंगल पी क्यू आर में भी है, देखो पी क्यू आर में ये आता है, and triangle P Q S में भी आता है, पी क्यू एस में भी आता है, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है। ये एंगल किसमें कॉमन पूछा गया था, कहाँ ये कॉमन था, एक इस ट्रायंगल में कॉमन था और एक पूरे ट्रायंगल में कॉमन था, राइट है। बात समझ में आ रही है। ये कहाँ कहाँ कॉमन है, देखो एक तो इस ट्रायंगल में कॉमन है ये एंगल, और ये पूरे में कॉमन है ये क्यू।
ठीक, चलो आगे देखते हैं। C, which two triangle have P S S common. P S मतलब ये साइड बोला है कि किस दो ट्रायंगल में ये कॉमन है, तो इन दो ट्रायंगल कॉमन है, तो इनका नाम क्या है, पी क्यू एस और पी आर एस। तो triangle P Q S and triangle P, दो ट्रायंगल सिंबल जरूर बनाना तभी पता चलता है ये ट्रायंगल है, पी आर एस ये ट्रायंगल सिंबल है, right. D, name the common vertex of all triangle. सारे ट्रायंगल में कॉमन क्या है, पी। पी तो कॉमन, देखो सब में पी है, तीनों ट्रायंगल में जो वर्टेक्स कॉमन है वो क्या है, पी है। इसमें भी पी है, इसमें भी पी है और इसमें पी है। तो कौन सा वर्टेक्स कॉमन है, वर्टेक्स पी। बात समझ में आ गई। I hope इसमें कोई डाउट नहीं होगा। अगर इन the case कोई डाउट हो तो मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है, कमेंट कर देना। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, have a nice day, take care.